Hello dear student, welcome to e platform. और आज जो है हम प्रारंभ करने जा रहे हैं गेहूं की खेती यानी कि wheat cultivation, और कंप्लीट हम देखेंगे जिसमें हम पूरा का पूरा जो खेती किस प्रकार से जो है स्टार्टिंग से इसकी जो है हम क्लासिफिकेशन से लेकर खरपतवार की बात हो, सिंचाई की बात हो, इनके जो रोग हैं गेहूं में लगने वाले रोग हैं उनकी बात हो, सभी की जो है चर्चा करेंगे। साथ में जो एग्जाम्स में आए हुए जो क्वेश्चंस हैं वो भी आपके जो है कंप्लीट जो है कवर अप हो जाएंगे। तो आज के हम इस सेशन में जो है प्रारंभ करते हैं गेहूं। गेहूं का जो आप वानस्पतिक नाम पढ़ते हो वो क्या है, ट्रिटिकम एस्टिवम पढ़ते हो, लेकिन ये एक वर्गीकरण का एक प्रकार है जो षटगुणित जो रहता है गेहूं उसका। लेकिन अपने को क्या पढ़ना है, पूरा वर्गीकरण पढ़ना है। तो वर्गीकरण में हम आगे बढ़ते हैं। आप हेडिंग डालिए साथ में, गेहूं का गेहूं का वर्गीकरण, गेहूं का वर्गीकरण। क्योंकि जो गेहूं होता है वो जनरली तीन प्रकार का मेनली जो है देखने को मिलता है। एक तो देखने को मिलता है चतुर्गुणित, कौन सा भाई, चतुर्गुणित। साथ में मैं आपको इंग्लिश भी लिखाऊंगा टेट्राप्लॉइड। चतुर्गुणित नहीं, सबसे पहले होता है द्विगुणित, पहले द्विगुणित लिखो फिर चतुर्गुणित लिखेंगे। द्विगुणित, द्विगुणित को इंग्लिश में कहते हैं डिप्लॉयड, डिप्लॉयड कहते हैं। अगला रहता है चतुर्गुणित, चतुर्गुणित जिसे इंग्लिश में कहते हैं टेट्राप्लॉइड, टेट्राप्लॉइड कहते हैं। और एक होता है षटगुणित, षटगुणित जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, हेक्साप्लॉइड कहते हैं। ठीक है, हेक्साप्लॉइड। तो देखिए तीन प्रकार का जो है आपका जो गेहूं है वो तीन प्रकार का रहता है, जिसमें से द्विगुणित, चतुर्गुणित और षटगुणित। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि द्विगुणित जो है कौन सा गेहूं होता है, चतुर्गुणित कौन सा होता है, इसके बारे में देखते हैं। उससे पहले जो है क्रोमोसोम नंबर पूछ लिए जाते हैं कि जो द्विगुणित जो गेहूं होता है उसमें क्रोमोसोम नंबर टू एन बराबर फोर्टीन होते हैं। और साथ में जो इसकी जो गुणता होती है, जैसे कि यहाँ लिखा है डिप्लॉयड, डिप्लॉयड को डिनोट करते हैं एच से, तो द्विगुणित है तो दो एच, द्विगुणित है तो दो एच, ध्यान रखें इसका। इसी प्रकार से चतुर्गुणित की बात करें, टू एन बराबर अट्ठाईस बराबर, और चतुर्गुणित है तो गुण गुणता को जो है एच से डिनोट करते हैं, और चतुर्गुणित है तो चार एच हो गया। क्लियर है यहाँ तक। षटगुण षटगुणित की बात करें तो टू एन बराबर कितना भाई जो है, अब देखो इसमें मल्टीप्लाई कर दो, चौदह दूना अट्ठाईस, चौथी बयालीस बराबर, और देखो षट गुणित है, षट गुणित है तो इसको हम सिक्स एच से डिनोट करते हैं। तो नोट डाउन कीजिए आप, द्विगुणित में गुणसूत्रों की संख्या चौदह होती है, चतुर्गुणित में अट्ठाईस होती है, और षटगुणित में कितनी होती है डियर स्टूडेंट, बयालीस होती है। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ से क्वेश्चन आता है उदाहरण से कि जो द्विगुणित जो रहता है गेहूं, उसका उदाहरण क्या होता है? ट्रिटिकम मोनोकोकम। इसका जो उदाहरण है वो क्या है? ट्रिटिकम, ट्रिटिकम मोनो, मोनोकोकम। इसका जो उदाहरण है वो क्या है? ट्रिटिकम मोनोकोकम। और इसी का एक सामान्य नाम होता है, इसे हम कहते हैं इनकॉर्न, इनकॉर्न वीट। ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इन कॉर्न जो गेहूं है उस वह किसे कहते हैं, तो ट्रिटिकम मोनोकोकम को जो है इनकॉर्न कहते हैं। साथ में ये भी पूछा जा सकता है कि ट्रिटिकम मोनोकोकम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, तो गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? चौदह होती है। कितनी होती है भाई? फोर्टीन होती है। इसी प्रकार से आइए चतुर्गुणित में, चतुर्गुणित में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है भाई? अट्ठाईस होती है। और इसके जो उदाहरण हैं, एक तो क्या है, इसका उदाहरण होता है ट्रिटिकम, ट्रिटिकम ड्यूरम। एक तो क्या उदाहरण है, देखो चलो मैं यहाँ हेक्साप्लॉइड को अगले पेज पर लिख दूंगा। अभी यहाँ ट्रिटिकम ड्यूरम और ट्रिटिकम ड्यूरम का जो है पूछा जाता भाई, ट्रिटिकम ड्यूरम का जो कॉमन नेम है वो पूछा जाता है, तो इसका जो सामान्य नेम है वो क्या है? मैक्रोनी, मैक्रोनी गेहूं। और ये जो ड्यूरम होता है ये एक बहुत ही ज़्यादा हार्ड वीट होता है, बहुत ही ज़्यादा कठोर होता है, है ना। मतलब ये यदि आप इसको चबाओ तो दांत भी टूट जाए, इस टाइप का जो है बहुत ज़्यादा ये हार्ड होता है, मैक्रोनी गेहूं कहते हैं। तो डायरेक्ट आपके क्वेश्चन आएगा कि ट्रिटिकम ड्यूरम में गुणसूत्रों की जो संख्या है वो कितनी होगी? अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस गुणसूत्र होंगे। ट्रिटिकम ड्यूरम का जो उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है? सूजी बनाने में। ध्यान रखें, इसका जो उपयोग है हम लिख सकते हैं सूजी बनाने में। सूजी बनाने में जो है ट्रिटिकम ड्यूरम का जो है उपयोग किया जाता है। क्लियर है यहाँ तक? अब इसके साथ ही एक और है, इसके साथ ही एक और जो है इसका जो उदाहरण है, देखो होते तो बहुत सारे हैं लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बात कर रहा हूं मैं। ट्रिटिकम डायोकोकम होता है। दूसरा कौन सा होता है? ट्रिटिकम डायोकोकम, ट्रिटिकम डायोकोकम होता है। और जो ट्रिटिकम डायोकोकम होता है इसे हम जो है क्या नाम देते हैं? इमर गेहूं। वेरी इंपॉर्टेंट, इमर गेहूं बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा गया भाई। इमर गेहूं किसका नाम है? ट्रिटिकम डायोकोकम का है। या ट्रिटिकम डायोकोकम में जो है गुणसूत्रों की संख्या की बात करें तो गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? अट्ठाईस होती है, ये ध्यान रखें। और ये जो है साउथ इंडिया में उपमा बनाने में, याद रखें उपमा, उपमा बनाने में उपयोगी, सर्वाधिक जो उपयोग होता है इसका उपमा बनाने में होता है। तो आप जो है नोट डाउन कीजिए भाई टिटिटम ड्यूरम को। देखो इसकी जो ड्यूरम है वो एक वैरायटी होती है, जबकि इसका पूरा नाम क्या होता है टिटिटम ड्यूरम का? टर्जिडिडम होता है। टर्जिडम क्या होता है? टर्जिडम होता है, और वैरायटी क्या होती है? ड्यूरम होती है। तो इसको मैं कहीं इधर लिख देता हूँ थोड़ा सा, है ना। चलिए इसको मैं थोड़ा सा टिटिटम ड्यूरम है ना, ये यहाँ पर लिख रहा हूँ भाई, है ना, थोड़ा सा देख लेना, मेंशन कर लेना आप। टिटिटम टर्जिडम, टर्जिडम और वैरायटी क्या होती है? ड्यूरम। क्लियर है यहाँ तक? तो इसको भी आप नोट डाउन कीजिए। जो है टिटिटम जो है टर्जिडम वैरायटी ड्यूरम, है ना। हम डायरेक्ट कैसे लिख देते हैं? टिटिटम ड्यूरम लिख देते हैं, ध्यान रखें इसका। तो चलिए आप लिखिए आप इसको। द्विगुणित टिटिटम मोनोकोकम होता है जिसे इनकॉर्न कहते हैं। टिटिटम ड्यूरम जो मेट्रोनी होता है। टिटिटम डायोकोकम जो है जिसे इमर गेहूँ कहते हैं। क्या कहते हैं डियर स्टूडेंट? इमर गेहूँ कहते हैं, जो उपमा बनाने के काम आता है। सूजी बनाने में टिटिटम ड्यूरम का जो है उपयोग किया जाता है। ये चतुर्गुणित के एग्जाम्पल हैं। फिर आगे हम पढ़ेंगे षटगुणित। आप इसको वीडियो को पॉज करके इसको जो है नोट डाउन कीजिए भाई डियर स्टूडेंट, जल्दी से आप नोट डाउन करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं, आप डालिए षटगुणित, है ना। अभी जो हमने पढ़ा है षटगुणित, या तो वहीं लिख सकते हैं, लेकिन षटगुणित में थोड़ा ज़्यादा है इसलिए मैं इसको अलग लिख रहा हूँ। हेक्सा षटगुणित हेक्सा प्लॉइड, क्या है भाई? षटगुणित हेक्सा प्लॉइड। इसके हेक्साप्लॉइड में बात करें तो इसमें मैंने अभी आपको क्रोमोसोम नंबर बताए थे, टू एन बराबर कितने? Forty eight, two N sorry चौदह दूना अट्ठाईस और चौथी बयालीस। ऐसे पहाड़ा पढ़ना है आपको, है ना, पढ़ा आता है चौदह दूना अट्ठाईस और चौथी बयालीस, ठीक है। इस प्रकार से जो है आपको ये करना है। अब देखो इसमें जो है जो मेनली आता है, इसका जो उदाहरण है षट गुणित का जो उदाहरण है वो क्या है भाई? पहला उदाहरण क्या है? टिटिटम, टिटिटम एस्टिवम। क्या उदाहरण डियर, डियर स्टूडेंट? टिटिटम एस्टिवम। देखो इस टिटिटम एस्टिवम को जो है जो बनाया गया था, इसको जो है एक्चुअली देखा जाए तो इसको डेवलप किया गया है। तो डेवलप किया गया है इसलिए, और कहाँ पर डेवलप किया गया था इसको? सिमिट मैक्सिको में। और इसका और क्या नाम है? Common, common bread wheat, common bread wheat भी बोलते हैं। साथ में डियर स्टूडेंट टिटिटम एस्टिवम को मैक्सिकन, मैक्सिकन, मैक्सिकन बौना गेहूं भी बोलते हैं, बौना गेहूं है ना। मैक्सिकन डॉर्फ वीट इंग्लिश में कहते हैं, मैक्सिकन डॉर्फ वीट जो है, डॉर्फ वीट जो है इसे बोलते हैं, ध्यान रखें इसका। क्लियर है आवाज़? वॉल्यूम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, कई बार जो है प्रॉब्लम आ जाती है। चलिए भाई क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। टिटिटम एस्टिवम जिसे हमने कॉमन ब्रेड वीट कहा है या मैक्सिकन बौना गेहूं कहा है, क्योंकि इसको जो है डेवलप किया गया था सिमिट मैक्सिको में, ये भी थोड़ा सा याद रखें। जो टिटिटम एस्टिवम को जो है सिमिट है ना, सिमिट मैक्सिको में, मैक्सिको में नॉर्मन बोरलॉग द्वारा विकसित। क्लियर है यहाँ तक? तो इसको मैक्सिकन, और यही टिटिटम एस्टिवम की जो है, टिटिटम एस्टिवम की ही जो वेराइटी थी वो थी सोनरा तिरसठ, सोनरा चौंसठ, ये लर्मा रोजो, इन्हीं के कारण जो है हरित क्रांति आई थी। तो उसको हम बाद में लिखेंगे। और एक और चीज़, हमारे भारत की बात करें तो भारत में जो है टिटिटम एस्टिवम जो है सर्वाधिक, भारत में, भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोया जाता है। सर्वाधिक क्षेत्रफल, सर्वाधिक क्षेत्रफल की बात करें लगभग 87% सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सा गेहूं बोया जाता है, तो टिटिटम एस्टिवम को बोया जाता है, ये आपको याद रखना है। और यही टिटिटम एस्टिवम यदि आपसे पूछ ले कि गेहूं की कौन सी प्रजाति है जिसके कारण जो है हरित क्रांति जो है आई थी, तो ये भी हम लिख लेते हैं भाई, टिटिटम एस्टिवम के कारण भारत में, भारत में हरित क्रांति आई, हरित क्रांति आई, भारत में हरित क्रांति आई। देखो हरित क्रांति को अलग पढ़ेंगे। भारत में हरित क्रांति के जो पितामह हैं वो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हैं, और बिट्स में विश्व में जो है हरित क्रांति के फादर हैं वो डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग हैं, जिन्होंने टिटिटम एस्टिवम को बनाया था। डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग जो है भारत आए थे साथ में, और कुछ जो टिटिटम एस्टिवम की जो वेराइटी है उनको भी भारत जो है आयातित किया गया था। सोनरा चौंसठ है, लर्मा रोजो चौंसठ ए है, इन वैरायटियों के द्वारा भारत में हरित क्रांति का सूत्रपात हुआ था उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। इसलिए विश्व में हरित क्रांति के जो पितामह हैं वो डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग कहलाते हैं, और भारत में हरित क्रांति के जो पितामह हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन कहलाते हैं। हरित क्रांति शब्द जो है, जो शब्द है वो किसने दिया था? विलियम डॉड ने दिया था, ये आपको ध्यान रखना है।
अब देखिए उसके बाद आ जाता है टिटिटम एस्टिवम। टिटिटम एस्टिवम के बाद आता है टिटिटम स्पेरोटोटम। क्या आता है डियर स्टूडेंट? टिटिटम, टिटिटम स्फेरोटोटम, स्फेरोटोटम, टिटिटम स्फेरोटोटम गेहूं, है ना। ये भी जो है षटगुणित होता है, षटगुणित होता है और इसे बोना गेहूं कहते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं इसे डॉर्फ वीट, बोना गेहूं कह दो, हिंदी में इसे क्या कहेंगे, बोना गेहूं कहेंगे या डॉर्फ वीट कहते हैं, ठीक है। एक होते हैं भाई, एक और होता है टिटिटम। टिटिटम को मैं टी से लिख रहा हूँ, टिटिटम को टी से लिख रहा हूँ, और स्पेक्टम है ना, स्पेक्टम, टिटिटम, टिटिटम जो है क्या, सॉरी इंस्पेक्टम नहीं होगा, कॉम्पैक्टम होगा, कॉम्पैक्टम, कॉम्पैक्टम, टिटिटम कॉम्पैक्टम जो है ये जो रहता है इसे डियर स्टूडेंट क्लब गेहूं कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लब, क्लब वीट। तो याद रखें ये सभी जो हैं साथ में आपके एक और आ जाएगा टिटिटम बलगेर, टिटिटम जो है वलगेर, ये भी जो है षटगुणित होता है। और देखा जाए तो टिटिटम बलगेर जो है एक तरह से टिटिटम एस्टिवम जैसा ही होता है। तो ये आप जो है नोट डाउन कीजिए डियर स्टूडेंट, नोट डाउन करें भाई। षटगुणित टिटिटम एस्टिवम मैक्सिकन बोना गेहूँ, सीमेंट मैक्सिको में जो है नॉर्मन ई बोरलॉट के द्वारा, नॉर्मन बोरलॉट के द्वारा विकसित किया गया। भारत में बात करें तो सर्वाधिक क्षेत्रफल पर जो ग्रो किया जाता है वो टिटिटम एस्टिवम प्रजाति होती है। भारत में हरित क्रांति जो आई थी वो टिटिटम एस्टिवम की जो किस्म है उनके कारण ही आई थी। टिटिटम स्पेरोटोटम जो है ये डॉर्फ वीट कहलाता है। टिटिटम कॉम्पैक्टम जो है ये क्लब वीट कहलाता है। और टिटिटम बलगेर भी इसी का एक हम कह सकते हैं षटगुणित का उदाहरण है। क्लियर है यहाँ तक? तो आप इनको जो है नोट डाउन कीजिए। कर लिया आपने, चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन किया करें। अब देखते हैं कुछ सामान्य जानकारी, जो गेहूं की जो सामान्य है, सामान्य परिचय, गेहूं का सामान्य परिचय और देखते हैं। ये तो वर्गीकरण की बात हो गई। सामान्य परिचयों में सबसे पहला चीज आती है वो आती है कुल, कि इसका जो कुल है वो क्या होता है। तो देखो कुल जो है पहले इसका जो कुल होता था वो ग्रेमनी कहते थे, और इस ग्रेमनी का अब नाम परिवर्तन कर क्या कर दिया, पोएसी कर दिया। इसके अलावा हम जो है इसे घास कुल भी कह देते हैं। तो याद रखें, आपसे कोई फैमिली पूछा जाए गेहूं की फैमिली क्या होती है, तो ग्रेमनी होती है और घास कुल होती है, है ना, क्योंकि ये एक मोनोकोट फैमिली है, ये आपको याद रखना है। ये ग्रेमनी या पोएसी जो रहती है एक बीज पत्री कुल है, एक बीज पत्री कुल है, याद रखना है। फिर उसके बाद आ जाइए, फिर उसके बाद यदि बात करें तो इसके उत्पत्ति स्थान की बात करते हैं कि गेहूं का जो उत्पत्ति स्थान है वो क्या होता है, तो इसका होता है दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिमी एशिया। याद रखें क्या होता है डियर स्टूडेंट, दक्षिण पश्चिमी एशिया जो है गेहूं का जो उत्पत्ति स्थान है वो होता है। साथ में कुछ और जो है जरूरी सूचना की बात करें तो गेहूं कैसा पौधा होता है, सी थ्री पौधा होता है। सी थ्री पौधा का मतलब होता है कि इसमें प्रकाश संश्लेषण, जो प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण की कौन सी साइकिल चलती है, सी थ्री साइकिल यानी कि केल्विन साइकिल चलती है। साथ में और क्या है भाई, दीर्घ दिवस पौधा है। दीर्घ दिवस पौधे से क्या तात्पर्य है समझते हैं, नोट डाउन करते जाएं साथ ही साथ आप। दीर्घ दिवस पौधा यानी कि इंग्लिश में कहते हैं लॉन्ग डे प्लांट, या इसे हम शॉर्ट में कह देते हैं, शॉर्ट में इसे एल डी पी कहते हैं, ठीक है। यानी कि गेहूं एक दीर्घ दिवस पौधा है, इसका मतलब यह है कि पुष्पन के लिए, फ्लावरिंग के लिए जो प्रकाश की अवधि है वो चौदह घंटे से ज़्यादा चाहिए। चौदह घंटे से ज़्यादा प्रकाश की अवधि होगी तो आप जो हम कह सकते हैं कि वो फ्लावरिंग होगी, है ना। टोटल टाइम जोड़ा जाता है भाई, टोटल टाइम जोड़ा जाता है तो हम कह सकते हैं कि वो क्या रहेगा, लॉन्ग डे प्लांट रहेगा। तो गेहूं के लिए पुष्पन के लिए प्रकाश की अवधि बारह या चौदह घंटे से ज़्यादा चाहिए, तो इसलिए लॉन्ग डे प्लांट कहते हैं। अब देखो लॉन्ग डे प्लांट में एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इसमें एक चीज़ वेरी इंपॉर्टेंट है कि ज़्यादातर ज़्यादातर रबी फसलें, यदि आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि कौन सा पौधा एलडीपी है, एलडीपी है कौन सा पौधा शॉर्ट डे प्लांट यानी कि लघु दिवस पौधा है। भाई तीन चार प्रकार के होते हैं, एक तो क्या है लघु दिवस पौधा यानी कि शॉर्ट डे प्लांट, दूसरा होता है दीर्घ दिवस पौधा यानी कि लॉन्ग डे प्लांट, तीसरा होता है डे न्यूट्रल प्लांट यानी कि दिवस निष्प्रभाविधि, और एक और होता है इंटरमीडिएट प्लांट। इंटरमीडिएट प्लांट का उदाहरण है गन्ना। और दीर्घ दिवस पौधे जो हैं ज़्यादातर रबी फसलें, रबी फसलें कौन सी होती हैं जो सर्दियों में, सर्दियों में जो बोई जाती हैं वो सर्दियों में बोने वाली, बोई जाने वाली, सर्दियों में बोई जाने वाली जो फसलें रहती हैं वो रबी फसलें होती हैं, और ज़्यादातर रबी फसलें कैसी होती हैं, दीर्घ दिवस पौधा होती हैं। क्लियर है। और देखते हैं गेहूं के बारे में। गेहूं को जो है अनाजों का राजा, देखो गेहूं को क्या कहा गया है, अनाजों का राजा कहा गया है। देखो रानी, अनाजों की रानी यानी कि खाद्यान्न का राजा जो है गेहूं है, और रानी जो है मक्का है। इसके साथ ही यदि बात करें तो इसका जो फल है या इसका जो हम फल तो क्या है वो उससे हम दाना कहेंगे, दाना, और दाना होता है डियर स्टूडेंट कैरियोप्सिस।
याद रखें कैरियोप्सिस जो है इसका जो दाना है वो क्या होता है, कैरियोप्सिस होता है। और ज़्यादातर जो खाद्यान्न फसलें हैं, ज़्यादातर जो है आपकी जो है हम कह सकते हैं कि सीरियल्स क्रॉप हैं, उनका जो दाना रहता है वो क्या कहलाता है, कैरियोप्सिस कहलाता है। और देख लेते हैं इसका जो पुष्पक्रम होता है वो कैरियोप्सिस कहलाता है। ये भी नोट डाउन करें कि पुष्पक्रम यानी कि इन्फ्लोरेंस, इन्फ्लोरेंस इसका जो है क्या कहलाता है, थोड़ा इंग्लिश में लिख दूंगा इसको मैं, ईयर स्पाइक या हेड, क्या कहलाता है डियर स्टूडेंट, ईयर स्पाइक या हेड जो है कहलाता है पुष्पक्रम, ठीक है। ये भी आप नोट डाउन करें, क्या कहलाता है, ईयर स्पाइक या हेड कहलाता है। और यदि बात करें थोड़ा सा गेहूं के बारे में और यदि चर्चाएं करें तो गेहूं में हम लिख सकते हैं डियर स्टूडेंट, यहाँ तक दिखाई दे रहा होगा आपको, यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जो गेहूं जो रहती है वो स्वपरागित फसल है। कैसी फसल है, स्वपरागित फसल। इसका मतलब ये है कि परागण जो है सेल्फ पॉलिनेशन होता है, मतलब उसी फूल जो रहता है, फूल फूल जो रहता है उसी फूल से जो नर पुष्प होता है, नर भाग से जो है हम कह सकते हैं कि पोलन आते हैं और मादा की स्टिग्मा पर, तो स्वपरागित फसल है। अब स्वपरागित फसल इसमें एक खास बात है कि गेहूं के जो फूल होते हैं वो कभी भी खुलते नहीं हैं, हमेशा बंद रहते हैं। गेहूं का जो फूल होता है कभी भी आपको दिखाई भी नहीं देगा। गेहूं का जो फूल होता है हमेशा बंद होता है, अंदर ही बंद होता है। इसलिए हम कह सकते हैं जब अंदर ही बंद है तो दूसरे पौधे से जो है परागकण नहीं आ सकते हैं। इसका मतलब स्वयं निषेचन यानी कि स्वयं परागण की क्रिया होगी। और इसमें जो फूल होता है वो कभी भी खुलता नहीं है, खुलता ऐसे खुलता नहीं है, हमेशा बंद रहता है। इस अवस्था को कहते हैं क्लिस्टोगेमी। तो स्वयंपरागित फसल है, कारण इसमें हम कारण ले सकते हैं क्लिस्टोगेमी। क्लिस्टोगेमी, क्लिस्टोगेमी का मतलब क्या होता है, फूल का कभी ना खुलना, फूल का कभी भी ना खुलना। देखो इसे हम क्या कहते हैं, क्लिस्टोगेमी कहते हैं। यदि फूल जो है स्वयं परागण हो रहा है, स्वयं परागण के बाद फूल यदि खिल जाए तो उसे हम कहते हैं चेस्मोगेमी। ध्यान रखें तो इसका स्वयं परागित फसल है, कारण क्लिस्टोगेमी यानी कि फूल का कभी ना खिलना, ये स्वयं परागित जो है। साथ में यदि बात करें इसके कुछ और बिंदुओं की बात कर लेते हैं, जैसे कि हम बात करें इसके प्रोटीन की बात करते हैं सामान्य परिचय में, और यदि बात करें तो गेहूं की जो है, गेहूं की जो दाना होता है, दाने में जो है प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन होती है आठ से ग्यारह परसेंट। जो ज़्यादातर ज़्यादातर जो धान्य फसल हैं उनमें जो प्रोटीन का प्रोटीन जो होती है वो आठ से ग्यारह परसेंट होती है, लेकिन जो चावल होता है, जो धान होता है, उसमें प्रोटीन छः से सात परसेंट होती है। बाकी की सभी धान्य फसलों में जो आपकी छः की छः हैं, आपके गेहूँ है, धान है, मक्का है, बाजरा है, जौ है, है ना, ये ध्यान रखें, और ज्वार है, ये छः की छः में से आपके जो पाँच हैं उनमें प्रोटीन परसेंट आठ से ग्यारह है। बाकी जो धान होता है, राइस होता है, उसमें प्रोटीन परसेंटेज सबसे कम होती है। और इस इसमें जो गेहूं की जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन का नाम भी पूछ लिया जाता है ग्लूटिन। प्रोटीन का नाम क्या है? Gluten protein. आपसे पूछा जाए कि गेहूं की प्रोटीन का नाम क्या है, ग्लूटिन प्रोटीन होती है। और अगर आपसे पूछा जाए कि गेहूं की जो चपाती बनाने के लिए सबसे जिम्मेदार कारक क्या है, तो चपाती जो हम भाई चपाती बनाते हैं गेहूं की, तो उसके लिए भी जिम्मेदार कारक क्या है? ग्लूटिन प्रोटीन होती है। क्या होती है? ग्लूटिन प्रोटीन होती है। फिर उसके बाद जो है बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की, कि इसका जो दाना होता है भाई कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि ज़्यादातर धान्य फसलें कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत हैं, कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का अच्छा स्रोत होता है। तो बासठ से बासठ से इकहत्तर प्रतिशत जो है क्या रहता है? कार्बोहाइड्रेट रहता है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये आप जो है थोड़ा सा आप इसको जो है नोट डाउन कीजिए, वीडियो पॉज करें और आप साथ में जो है नोट डाउन करिए आप जल्दी से, है ना, अच्छे से जो है आप इसको वीडियो पॉज करके आप जो है नोट डाउन कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए भाई जल्दी से आप नोट डाउन करें। कर लिया, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और हमारा और देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो है कुछ चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि ये देखो, ये ये जो रहता है ये कैरियोप्सिस है, कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस होता है, याद रखें। ये जो दाना है, दाना जो है ये कैरियोप्सिस कहलाता है, जिसमें आप ये ये हम कह सकते हैं कि जो गेहूं का जो आ, जो गेहूं है उसके अंदर की जो है संरचना होती है। और ये जो है ये ये हम कह सकते हैं ये जो है पुस्त्रम होता है भाई, ये जो दिखाई दे रही है ना बाली, बाली जो रहती है इसकी, उसको ही हम क्या कहते हैं, पुस्त्रम कहते हैं, इन्फ्लुएंस कहते हैं। याद रखें जो बाली होती हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, पुस्त्रम कहते हैं। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखना है। फिर उसके बाद फिर उसके बाद जो है कुछ और ज़रूरी चीज़ें हैं वो हम नोट डाउन कर लेते हैं। यहीं पर आप नोट डाउन करें गेहूं, अगला जो है बिंदु नोट डाउन करें, गेहूं एवं सामान्य परिचय चल रहा है, गेहूं एवं जौ अनुसंधान अनुसंधान निदेशालय। अगर आपसे कोई पूछ ले गेहूं एवं जौ अनुसंधान निदेशालय जो है ये कहाँ पर है भाई? करनाल। और करनाल कहाँ पर है? हरियाणा में। क्लियर है यहाँ तक? करनाल कहाँ पर है? हरियाणा में है। फिर उसके बाद जो है आपसे पूछा जा सकता है कि गेहूं का गेहूं का परीक्षण भार कितना होता है? परीक्षण भार, परीक्षण भार जब हम कोई भी सीड टेस्टिंग करते हैं, कोई भी जो बीज है, बीज का हम जो है हम कह सकते हैं कि उसका जो है टेस्टिंग करते हैं बीज की, चाहे बीज की वायबिलिटी की बात हो, अंकुरण प्रतिशत की बात हो, शुद्धता कैसे भी हम करते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है गेहूं का परीक्षण भार। परीक्षण भार जो है गेहूं का कितना होता है? चालीस ग्राम होता है। अब बात आती है जो परीक्षण भार जो है इससे मेजर किया जाता है, ये परीक्षण भार को मेजर किया जाता है। बाइट आता जो दाने जो ग्रेन्स होते हैं वन थाउजेंड उनको गिना जाता है, फिर इस इस पात्र को इस पर रखा जाता है, फिर यहाँ पर जीरो किया जाता है। जीरो मतलब जो पात्र का वजन है वो भी वहाँ तक जीरो कर लिया मतलब है ना। फिर उसके बाद इनको डाला जाता है और उसके बाद जो है वजन लिया जाता है। अब यहाँ पर समझिए कि गेहूं का परीक्षण भार से क्या तात्पर्य है, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, कई बार पूछ लिया जाता है, टेस्ट वेट कहते हैं। और टेस्ट वेट क्या होता है डियर स्टूडेंट, ये भी आपको पता होना चाहिए। हज़ार दानों का भार, वेट ऑफ वन थाउजेंड ग्रेन्स, हज़ार दानों का भार जो रहता है वो क्या होता है, गेहूं परीक्षण भार होता है, टेस्ट वेट होता है। यदि आपने हज़ार दाने लिए गेहूं के, एक दो तीन चार ऐसे हज़ार तक गिने, उनका आपने क्या किया, वजन तोला, तो वो रहता है परीक्षण भार रहता है। और गेहूं का परीक्षण भार जो है कितना आता है, चालीस ग्राम आता है। एक और चीज़ होती है, कई बार पूछ लिया जाता है, नोट करके आप लिख सकते हैं कि बीज सूचकांक, जब मैं बीज पढ़ाऊंगा तो बाइट आधा बीज में ही आपको मैं बताऊंगा, तो बीज सूचकांक की बात करते हैं, यानी कि सीड इंडेक्स की बात करते हैं। तो बीज सूचकांक क्या होता है, सौ दानों का भार, याद रखें सौ दानों का भार। जब बड़े दाने होते हैं तो आप बीज सूचकांक ले लो, सीड इंडेक्स ले लो। छोटे दाने हैं तो आप जो है परीक्षण भार ले लो, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये भी आप जो है नोट डाउन कीजिए, आप जल्दी से आप नोट डाउन करें भाई। फिर उसके बाद देखते हैं, और नोट डाउन कर लिया, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम देखते हैं इसके उत्पादन से देखते हैं भाई। अब इसका जो हम उत्पादन है, उत्पादन देखते हैं, और उत्पादन में हम विश्व के रेफरेंस से यदि उत्पादन देखें गेहूं का, तो चीन तो जो है सबसे पहला जो नाम आता है गेहूं के उत्पादन में चीन का आता है और फिर किसका आता है? भारत का आता है। फर्स्ट स्थान जो है चीन का है और सेकंड स्थान जो है भारत का है। यदि आपसे पूछा जाए कि गेहूं के उत्पादन के मामले में भारत का कौन सा स्थान है तो भारत का दूसरा स्थान है। क्लियर है यहाँ तक? और यदि हम भारत में बात करें, किसमें बात करें? भारत में बात करें तो भारत में जो है उत्पादन की बात करें, किसकी बात करें? उत्पादन की बात करें या हम भारत में गेहूं के क्षेत्रफल की बात करें, दोनों ही स्थिति में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। किसका है भाई? उत्तर प्रदेश का फर्स्ट स्थान है, का प्रथम स्थान। यानी कि आपसे पूछा जाए कि भारत में कौन से राज्य में गेहूं का उत्पादन जो है सर्वाधिक होता है, तो याद रखें उत्तर प्रदेश में होता है। लेकिन जो उत्पादकता होती है, किसकी बात हो रही है? उत्पादकता। उत्पादकता को इंग्लिश में कहते हैं प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी। उत्पादकता कहाँ पर होती है? पंजाब में होती है। अब देखिए इसको समझिए, इसको समझिए कि उत्पादन और उत्पादकता में क्या अंतर है, इसको समझना होगा। देखो उत्पादन जो होता है, ये हम उत्पादन और उत्पादकता की बात करते हैं। उत्पादन, उत्पादन होता है कुल, कुल वजन, एक तरह से हम कह सकते हैं कुल वजन, यानी कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में जितना गेहूं हो रहा है उस पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश के जो गेहूं हैं उसको हम तोलें, उसका हम वजन लें तो सर्वाधिक जो वजन है वो उत्तर प्रदेश से प्राप्त होगा बजाय किसी अदर राज्य से। तो ये जो आपने किया है ये क्या है? प्रोडक्शन जो है ये कहलाता है प्रोडक्शन। जबकि उत्पादकता क्या कहलाती है? उत्पादकता होती है प्रति हेक्टेयर उत्पादन। वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन आता है। उत्पादकता क्या होती है? प्रति हेक्टेयर, प्रति हेक्टेयर उपज, प्रति हेक्टेयर जो है उपज जो रहती है वो क्या होती है? उत्पादकता। इसका मतलब ये है कि जब आपने, आपने उत्तर प्रदेश यूपी का कितना लिया, एक हेक्टेयर क्षेत्रफल ले लिया, किसका? यूपी का। और आपने ले लिया एक हेक्टेयर क्षेत्रफल किसका भाई? पंजाब का ले लिया। अब इन दोनों, दोनों में अच्छा, दोनों की बात करें तो दोनों में जो उत्पादन जो आया वो किस में आया? उपज ज़्यादा किस में आई? पंजाब में आई। तो यही प्रति हेक्टेयर जो उपज आई है, प्रति हेक्टेयर जो यील्ड है वही क्या होती है? उत्पादकता होती है, प्रोडक्टिविटी होती है, जो पंजाब में देखने को मिलती है। कहाँ पर देखने को मिलती है? पंजाब में। तो ये भी आप जो है नोट डाउन करें, उत्पादन उत्पादकता, इसको भी डियर स्टूडेंट आप नोट डाउन करें।
कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं भाई, अब देखते हैं, अब देखो गेहूं की ज़्यादातर प्रजाति जो है बोनी है। गेहूं की ज़्यादातर प्रजाति क्या है, बोनी है, है ना, डॉर्फ वैरायटी होती है। और डॉर्फ गेहूं में जो बौनेपन के लिए जो उत्तरदायी जीन होता है वो क्या होता है, नोरिन टेन होता है। तो हम यहाँ नोरिन टेन को भी पूरा पढ़ लेते हैं। नोरिन टेन, तो हेडिंग डालिए आप इसी में गेहूं में नोरिन टेन। नोरिन टेन के बारे में पहली चीज़, पहला चीज़ क्या है भाई, गेहूं में, गेहूं में बौनेपन के लिए, बौनेपन के लिए उत्तरदायी, उत्तरदायी जीन। यदि आपसे कोई पूछे कि गेहूं में, यदि आपसे कोई पूछे कि गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन है तो वो कौन सी होती है, नोरिन टेन होती है। इस नोरिन टेन जीन को, नोरिन टेन जीन को जो है गेहूं की जो प्रजाति होती है उनमें डाला गया था, इसीलिए ट्रिटिकम एस्टिवम को बनाया गया था। ट्रिटिकम एस्टिवम की जो वैरायटी है, जैसे कि बात करें लर्मा रोजो है, सोनरा चौंसठ है, इन सभी को नोरिन टेन जीन को डालकर जो है डॉर्फ वैरायटी बनाया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद जो है बात करें इस जीन की, नोरिन टेन जीन, हेडिंग है नोरिन टेन जीन, इसकी बात करें इसकी जो खोज है, खोज कहाँ पर हुई थी भाई, जापान में। इसकी खोज जापान में, और जापान में कब हुई थी, 1935 में। ध्यान रखें जापान में इसकी खोज 1935 में जो है, और किसने की थी, गोंजिरो, गोंजिरो इनाजुका, गोंजिरो इनाजुका ने की। देखो जापान में इसकी खोज हो रही थी नोरिन टेन की, लेकिन नोरिन टेन को व्यावसायिक रूप से, व्यावसायिक रूप से मतलब गेहूं में, गेहूं में डालकर इस नोरिन टेन जीन को गेहूं में डालकर व्यावसायिक रूप से जो उपयोग किया गया था वो सिमिट मैक्सिको में डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग ने किया था। तो ये भी हम लिख लेते हैं, नोरिन दस का व्यावसायिक उपयोग नॉर्मन बोरलॉग द्वारा, नॉर्मन बोरलॉग द्वारा सिमिट मैक्सिको में किया गया, है ना। भाई इस जीन के दो फैक्टर होते हैं, एक तो आर एच फर्स्ट होता है और एक आर एच सेकंड होता है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। अब देखिए ये बात होती कि बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन क्या है, नोरिन टेन है, जिसकी खोज जापान में 1935 में गोंजिरो इनाजुटा ने की थी। नोरिन टेन का व्यावसायिक उपयोग जो है नॉर्मन बोरलॉग जो है मैक्सिको में जो है किया था। और इस बात करें तो इस नोरिन टेन जीन से पहली बार जो है किस्में बनाई गई थी, तो ये भी हम लिख सकते हैं नोरिन टेन का उपयोग करते हुए, नोरिन टेन का उपयोग करते हुए, है ना, उपयोग करते हुए एकल किस्म वाली, एकल जीन वाली किस्म, एकल जीन वाली किस्म लर्मा रोजो, लर्मा रोजो एवं दो जीन वाली वाली किस्म सोनेरो चौंसठ को बनाया गया। और यही वो थी जिनके कारण हरित क्रांति आई थी। इनको जो है हम कह सकते हैं कि भारत में आयातित किया गया था, भारत में इन किस्मों को जो है लाया गया था। तो ये आपको जो है नोट डाउन करना है। चलिए भाई वीडियो पॉज करें और अच्छे से जो है आप इसको जो है नोट डाउन करें। वीडियो पॉज करें भाई और अच्छे से आप क्या करें, इसको नोट डाउन करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। अब देखो थोड़ा सा एक और नोट है सामान्य जानकारी में, एक नोट डाल के आप लिख लें कि जो दाना होता है, दाना और भूसा, जो भूसा प्राप्त होता है उसका जो अनुपात, दाना भूसा का अनुपात जो है पूछ लिया जाता है कि गेहूं में, गेहूं में दाना भूसा का अनुपात जो है कितना होता है, तो एक अनुपात एक पॉइंट पाँच, याद रखें कितना होता है भाई, एक अनुपात एक पॉइंट पाँच। यदि भूसा दाना पूछ लिया जाए, है ना, भूसा दाना पूछ लिया जाए तो उल्टा हो जाएगा। ये मैक्सिकन गेहूं का है, किसका भाई, मैक्सिकन गेहूं का, ध्यान रखें इसका, ठीक है। पूछ लिया जाए तो आप बता देना भैया ना। अब बात करते हैं गेहूं के लिए जलवायु कैसी चाहिए, तो हेडिंग डालिए जलवायु, है ना, जलवायु कैसी चाहिए। देखो जलवायु को इंग्लिश में क्या कहते हैं, यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ, क्लाइमेट कहते हैं। और क्लाइमेट जो शब्द है ये किस भाषा का है, ग्रीक भाषा का है, ग्रीक शब्द है। और उस ग्रीक शब्द जो है कौन सा शब्द से बना है, क्लीमा से। ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो सोचा यही बता देता हूँ, क्लीमा है ना, क्लाइमा, याद रखें। जलवायु जिसे इंग्लिश में क्लाइमेट कहते हैं, जो एक ग्रीक भाषा का शब्द है, किस भाषा का है, ग्रीक भाषा का है। और ग्रीक भाषा का कौन सा शब्द है, क्लीमा है। देखो जलवायु में एक तो तापमान की बात होती है और एक जो है इसके लिए, हालांकि जलवायु से क्वेश्चन जो है रेयर केस में पूछा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा, फिर भी आप लिख लें थोड़ा सा। एक होती है ठंडी एवं नम जलवायु, ठंडी एवं नम जलवायु जो है कब चाहिए, जब वानस्पतिक वृद्धि के लिए, वानस्पतिक वृद्धि के लिए चाहिए भाई, वानस्पतिक वृद्धि हेतु, है ना, वृद्धि हेतु ठंडी एवं नम जलवायु, कि भाई सर्दियों में बोया जाता है तो ठंडी एवं नम जलवायु चाहिए वानस्पतिक वृद्धि के लिए, यानी कि इसके जड़, तना और पत्ती का जो वृद्धि है वो वानस्पतिक भाग क्या होता है, जड़, तना, पत्ती, किसी भी पौधे का वानस्पतिक भाग होता है। फिर उसके बाद गर्म एवं, गर्म एवं आ, हम कह सकते हैं कि गर्म एवं शुष्क जलवायु, जब इसको बोया जाता है, जब इसको बोया जाता है तो धीरे धीरे आप देखो फरवरी मार्च में जो है थोड़ा जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाता है, और उसी टाइम क्या होती है भाई, जनन की क्रिया होती है, यानी कि पुष्पन की क्रिया होती है। तो पुष्पन के हेतु क्या भाई, पुष्पन हेतु, ये ध्यान ध्यान रखना है आपको। और एक और जो है, एक और आप नोट डाल के लिख सकते हैं, हालांकि नहीं पूछा जाएगा, रेयर केस में पूछने के चांसेज हैं। बीज अंकुरण के लिए जब इसको गेहूं को बोया जाता है तो बीज अंकुरण के लिए, बीज अंकुरण के लिए आदर्श तापमान, बीज अंकुरण के लिए आदर्श तापमान की बात करें तो ये रहता है 20 से 25। साथ में आप नोट डाउन करें भाई, 20 से 25 डिग्री सेल्सियस जो है ये रहता है, तो नोट डाउन करें इसको, ठीक है। और साथ में यहाँ पर जो है, क्योंकि इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है रेयर केस में, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ इसे। फिर इसके जो है मिट्टी की बात करें, मिट्टी की जो गेहूं की जो खेती है उसके लिए जो है मिट्टी है वो कैसी चाहिए, तो मिट्टी की बात करें तो बलुई, बलुई दोमट मिट्टी चाहिए। कैसी चाहिए भाई? बलुई दोमट चाहिए एवं काली मृदा चाहिए, एवं काली मृदा, काली मिट्टी। देखो काली मिट्टी वैसे इसके लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है जितना ज़्यादा ज़रूरी है कपास के लिए और धान के लिए। कपास और धान के लिए काली मिट्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गेहूं की बात करें तो गेहूं के लिए बेस्ट रहती है बलुई दोमट, ठीक है। और जिस मिट्टी में आप जो है गेहूं लगाओगे उस मिट्टी की जो पीएच है वो किस रेंज की होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा क्षारीय ना अम्लीय, 6.5 से 7.5 के मध्य होनी चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? तो इसको भी आप नोट डाउन करें। नोट डाउन कर लिया गया। चलिए वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन करें। फिर हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भैया बीज दर किसकी बात करते हैं डियर स्टूडेंट? बीज दर की बात करते हैं, यानी कि सीड रेट की बात करते हैं। और सीड रेट में यदि बात करें तो देखो दो प्रकार से इसकी सीड रेट होती है, एक तो 100 केजी पर हेक्टेयर और एक होती है 125 केजी पर हेक्टेयर। इसका मतलब 25% और अधिक। अब ये किस स्थिति में जो है डाली जाती है? यदि आप समय पर बुवाई कर रहे हो, क्या कर रहे हो भाई? समय पर, समय पर आप क्या कर रहे हो? बुवाई कर रहे हो। समय पर बुवाई हेतु, समय पर बुवाई हेतु जो है, यदि आप समय पर बुवाई कर रहे हो तो 100 केजी पर हेक्टेयर जो है हम डालेंगे सीड रेट जो है। और यदि समय पर बुवाई का मतलब ये है कि आपको पता है गेहूं की बुवाई जो है सर्दियों में की जाती है, और सर्दियों में कब की जाती है? नवंबर का प्रथम सप्ताह। यदि आप नवंबर के प्रथम या द्वितीय सप्ताह पर जो है बुवाई कर रहे हो गेहूं की, तो हम कह सकते हैं कि समय पर बुवाई है। और यदि इसके बाद आप कर रहे हो देरी से बुवाई, देरी से बुवाई पर, तो देरी से बुवाई पर जो है क्या है भाई, याद रखें 125 केजी रहती है। और एक और चीज़ है भाई इसमें सीड रेट एक और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है पूछा जाता है एग्जाम में कई बार, डिबलर विधि, डिबलिन विधि, डिबलिन विधि। इस डिबलिन विधि में जो सीड रेट ली जाती है वो 25 से 30 ली जाती है भाई, 25 से 30 केजी पर हेक्टेयर। तो डिबलिन क्या है? डिबलिन विधि में जो डिबलर होता है, डिबलर को, डिबलर जो है चलाते रहते हैं और वो गड्ढा करता रहता है और फिर उसमें हम एक एक बीज डालते रहते हैं। ऐसे नहीं कि बीज का जो है नुकसान हो, एक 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 बीज यदि हम गेहूं का डालेंगे तो उसके बाद जो है इसमें जो सीड रेट आएगी पर हेक्टेयर वो ज़्यादा नहीं आएगी, 25 से 30 जो है केजी पर हेक्टेयर जो है सीड रेट आएगी। तो याद रखें यहाँ से एक क्वेश्चन भी आया हुआ है। क्वेश्चन क्या आया हुआ है? डिबलर, क्योंकि डिबलिन विधि में किसका यूज करते हैं? डिबलर यंत्र का। डिबलर का उपयोग किससे संबंधित है?
किससे संबंधित। अब इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा भाई, उत्तर क्या जाएगा, डिबलर किससे संबंधित है, उत्तर क्या जाएगा, बुवाई से। किससे संबंधित है, बुवाई से। जैसे पूछ लिया जाता है डिबलर किससे संबंधित है, बुवाई से, खरपतवार, खरपतवार छिड़कने से, उर्वरक देने से, इस प्रकार का पूछ लिया जाता है। तो डिबलर है बुवाई से संबंधित जो है यंत्र होता है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये भी जो है साथ में आप नोट डाउन करें। जब आप सीड बो रहे हो, जब आप बुवाई कर रहे हो, तो इसके लिए ज़रूरी है आप हेडिंग डालिए ज्यामिति, कि भाई ज्यामिति कितनी दूरी पर आप क्या है कतार लगा रहे हो, जिसे हम कहते हैं स्पेसिंग। कितनी दूरी पर आप जो है बीज बो रहे हो उसे हम कहते हैं स्पेसिंग। स्पेसिंग में यदि बात करें तो वेरी इंपॉर्टेंट बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर इंटू दस सेंटीमीटर। देखो कई बार क्या होता है, कई बार आप बुकों में देखते हो इसको लिखा हुआ बाईस पॉइंट पाँच इंटू दस सेंटीमीटर, ये लिखने का तरीका गलत है, या इसको ऐसा लिखते हैं, ऐसा लिख सकते हैं हम दस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये सही है। तो याद रखें ये सही तरीका है और ये सही तरीका है। और इसमें बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर इंटू दस सेंटीमीटर जो है इसकी स्पेसिंग होती है। तो ये स्पेसिंग में जो पहले लिखी जाती है वो कतार से कतार के मध्य की दूरी होती है। तो हम कह सकते हैं कि बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर क्या है, कतार से कतार के मध्य की दूरी, कतार से कतार के मध्य की दूरी क्या है, यानी कि रो टू रो, इंग्लिश में कहते हैं रो टू रो। क्लियर है यहाँ तक, आर टू आर. और दस सेंटीमीटर क्या रहती है भाई, पौधे से पौधे के मध्य की मध्य की दूरी जो रहती है वो क्या रहती है डियर स्टूडेंट, दस सेंटीमीटर होती है। तो इसको आप जो है नोट डाउन कीजिए भाई, है ना। कतार से कतार के मध्य की दूरी, पौधे से पौधे के मध्य की दूरी दस सेंटीमीटर होती है। और एक और क्वेश्चन जो है इसमें आज आ जाता है, जब आप बीज की बुवाई करते हो तो बीज की गहराई कितनी रखी जाती है, तो यहीं पर आप नोट डाउन कर लें भाई, यहीं पर आप नोट डाउन कर लें बीज की गहराई कितना रखते हैं। जब आप बुवाई करोगे तो एक गहराई पर आप जो है बीज को बोते हो तो पाँच सेंटीमीटर, गेहूँ में बीज की जो गहराई है वो कितनी रखी जाती है, पाँच सेंटीमीटर रखी जाती है। तो इसको आप नोट डाउन कीजिए। फिर हम देखेंगे बुवाई का समय क्या है और इसके बारे में जो है चर्चाएँ हम वो हम करेंगे डियर स्टूडेंट। चलिए लिख लिया आपने, फिर हम और देखते हैं इसमें, नोट डाउन करें भाई।
कर लिया, कर लिया भाई, है ना। तो ये आपके जो है हम कह सकते हैं कि गेहूं का आधा पार्ट मतलब फर्स्ट वीडियो कंप्लीट हुआ है। आगे हम देखेंगे बुवाई का समय देखेंगे, बुवाई की विधियां देखेंगे, बीज उपचार देखेंगे, इसकी किस्में देखेंगे, कौन सा खरपतवार लगता है ये देखेंगे, इसके रोग देखेंगे, सब चीज़ की जो है चर्चाएं जो है हम वो करेंगे आगे की वीडियो में। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो ये पढ़िए अच्छे से जो है आप इसको नोट डाउन कीजिए। Thank you so much for watching video.